Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमेरिकन basketball लीग का जो मैच खेला जाने वाला है क्लेवलैंड वर्सेस अटलांटिका के बीच में। दोनों टीम में कंपैरिजन करें तो पॉइंट टेबल पर थर्ड और फोर्थ पोजीशन वाली टीम है, जहां पर कंटिन्यूसली दो विन के साथ आ रही क्लेवलैंड और एक विन और एक लॉस के साथ आ रही है अटलांटिका। अटलांटिका जो रिसेंटली पाँच छः मैचेस है अल्टरनेटिव मैचेस विन लॉस इन्होंने किए। अगर उसी लॉजिकली अगर वे में अगर हम सोचेंगे तो लास्ट मैच विन के साथ आ रही है, प्रोबेबली आज का मैच यहाँ पर ये लॉस होंगे, जिस सिनेरियो से यहाँ पर ये टीमें चलकर आ रही है। फिलहाल दोनों टीम इक्वली फेवरेबल है, लेकिन अगर मेरी प्रेडिक्शन की बात करेंगे तो मुझे लगता है आज का मैच यहाँ पर क्लेवलैंड विन करेंगे। इसके बहुत बड़े रीज़न है, एक तो इन दोनों टीम के बीच में एक हेड टू हेड मैच हुआ था, वो मैच यहाँ पर क्लेवलैंड ने विन किया था, एक रीज़न। और सेकंड रीज़न ये है कि अपने होम में आज का मैच यहाँ पर खेलने वाले और होम में क्लेवलैंड काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। रिसेंटली छः मैचेस में से एक ही मैच अपने होम में लॉस हुई, तो थोड़ा सा यहाँ पर जो फेवरेबल टीम रहेंगी वो रहेंगे क्लेवलैंड। और मेरी प्रेडिक्शन है आज का मैच यहाँ पर क्लेवलैंड विन करेंगे। अगर आप टीम पर पैसा लगा देते हो तो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो एनालिसिस है वो यही कहते हैं कि यहाँ पर क्लेवलैंड आज का मैच विनिंग करेंगे, तो आप अपने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट क्लेवलैंड पर कर सकते हो। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट अगर लाइनअप में कोई चेंजेस हुए तो वो आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर, जिसकी लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर विन वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven. और कल की जो विनिंग थी वो हमारे लिए ठीक ठाक रही थी और आप कह सकते हो तीन मैचेस खेले थे, तीन में से दो मैच हमने यहाँ पर अल्ट्रा क्लीन स्वीप किए थे। एक मैच जो लॉस हुआ था वो ड्यू टू इंजरी की वजह से यहाँ पर लॉस हुआ था। ओवरऑल कल की रिजल्ट्स हमारे लिए यहाँ पर अच्छे रहे। कोशिश रहेंगे आज के मैचेस में भी यहाँ पर एक अच्छे रिजल्ट्स आपको यहाँ पर मैं देने का और अच्छा स्टार्स आपको प्रोवाइड करने की कोशिश मेरी यहाँ पर रहेंगी। स्टार्टिंग लाइनअप की बात करूँ तो यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में कोई न्यू इंजरी अपडेट्स नहीं है। अटलांटिक की तरफ से सेम स्टार्टिंग लाइनअप आपको देखने को मिलेंगे। पॉइंट गार्ड पोजीशन से स्टार्ट करेंगे योंग, शूटिंग गार्ड पोजीशन से मुरे स्टार्ट करेंगे, स्मॉल फॉरवर्ड सेक्शन से हंटर, पावर फॉरवर्ड सेक्शन से कोलिन और सेंटर से सेंटर पोजीशन से स्टार्ट करेंगे आप सिपेला। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। अगर आप यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा क्रेडिट इशू आपको इस मैचेस में यहाँ पर होने वाला है। थोड़ा सा फोकस करना आप यहाँ पर ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में तो यहाँ पर बेस्ट देने की कोशिश करूँगा, लेकिन ड्यू टू क्रेडिट इशू काफ़ी सारे प्लेयर पर हमें यहाँ पर रिस्क लेना पड़ेगा और थोड़ा सा यहाँ पर लक भी डिपेंड करता है, एनालिसिस के साथ ही यहाँ पर सब कुछ चलता नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश यहाँ पर मेरी यही रहेंगी कि आपको यहाँ पर बेस्ट स्टैट्स में प्रोवाइड करूँ। हेड टू हेड मैचेस और लास्ट मैचेस के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम बेस्ट प्लेयर चॉइस करने की कोशिश करेंगे। इस टीम की तरफ से अगर ओवरऑल बात करो तो योंग अभी तक यहाँ पर लीड स्कोरर है, पॉइंट गार्ड से खेलते हैं, बॉल हैंडलिंग का काम संभालते हैं मोस्ट मोस्टली और असिस्ट प्लस पॉइंट दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस आपको देकर देंगे। एक सेफ भी करेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन से चॉइस के लिए। मुरे की तरफ से भी अच्छा परफॉर्मेंस आए, लेकिन जितना अच्छा नहीं जितना परफॉर्मेंस यहाँ पर योंग देते हैं। मोस्ट ऑफ द मैचेस में योंग आपको मुरे से ज़्यादा पॉइंट देने की यहाँ पर एबिलिटी रखते हैं। हंटर की बात करूँ तो एक क्रेडिट और ऑप्शन आपको इकलौता क्रेडिट और ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्टिंग लाइनअप में, जो कि नाइन पॉइंट फाइव क्रेडिट में अवेलेबल है। ओवरऑल जो सभी प्लेयर है वो मोर देन यहाँ पर थर्टीन या फिर थर्टीन क्रेडिट के प्लेयर है। कोलिन की तरफ से भी पॉइंट प्लस रिबाउंड दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस आता है। सिपेला की तरफ से भी कंटिन्यूसली एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस आता है। हेड टू हेड मैचेस के स्टार्ट्स के बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे, लेकिन ओवरऑल यहाँ पर इस टीम के पास बेंच स्ट्रेंथ अच्छी नहीं है, तो यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप पर काफ़ी ज़्यादा ये टीम ही जो है यहाँ पर डिपेंडेंट है और स्टार्टिंग लाइनअप ही यहाँ पर इनकी जो मेन स्ट्रेंथ है और वही यहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम खेल कर चली जाती है। अगर ओवरऑल बात करेंगे लास्ट मैच और उसी के साथ साथ हेड टू मैचेस के स्टार्ट्स की, तो सबसे पहले हम बात कर लेंगे यहाँ पर हंटर। तो हंटर का अगर आप पर ओवरऑल आप स्टैट्स देखेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर मैं मैनेज कर लेता हूँ, ठीक है। हंटर के अगर आप यहाँ पर ओवरऑल स्टैट देखेंगे तो हिट टू मैचेस में भी इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आया और परफॉर्मेंस आया इनकी तरफ से लास्ट मैचेस में भी, तो एक सेफ पिक मुझे यहाँ पर लग रहा है। लेकिन योंग थोड़े से डिफरेंशियल पिक होंगे, आप इनको अवॉइड करने की कोशिश कर सकते हो ग्रैंड लीग में, और स्मॉल लीग में रिस्क लेना पसंद करते हो तो रिस्क लेना पसंद करते हो तो आप इन पर थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो। योंग ने लास्ट मैच में तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट यहाँ पर स्ट्रगल किया। वैसे भी क्रेडिट इशू काफ़ी ज़्यादा है, आपको किसी ना किसी प्लेयर पर रिस्क लेना पड़ेगा। मुरे की बात करूँ तो लास्ट मैचेस में भी सेम लेवल का परफॉर्मेंस रहा था, सेम लेवल का परफॉर्मेंस रहा था इनका यहाँ पर हिट टू मैचेस में, तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यहाँ पर कॉल रहेगा। ओवरऑल अगर यहाँ पर बात करेंगे सेपेला, तो सेपेला का लास्ट मैचेस में भी परफॉर्मेंस आए, परफॉर्मेंस आए यहाँ पर हेड टू हेड मैचेस में भी, तो प्लेयर टू भी वॉच रहेंगे। जो यहाँ पर इनका सिलेक्शन परसेंटेज है वो थोड़ा सा कम है, लेकिन चार ब्लॉक इनके हेड टू हेड मैचेस में आए थे और 15 पॉइंट और उसी के साथ साथ आठ रिबाउंड के चलते अच्छा परफॉर्मेंस आया था। सेम रिजल्ट्स रहे थे लास्ट मैचेस में भी, लास्ट मैचेस में भी इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आए। थर्ड जो प्लेयर है इनके जो यहाँ पर टॉप स्कोरर रहे थे उस मैच में, वहाँ पर 15.7 रिबाउंड के चलते कोलिन की तरफ से भी अच्छा आया था और उसी के साथ साथ लास्ट मैचेस में भी कोलिन का परफॉर्मेंस अच्छा है। तो ये तीनों प्लेयर है जो यहाँ पर लास्ट मैचेस में और हिट टू मैचेस में परफॉर्मेंस देकर आ रहे। एक थोड़े से जो रिस्की पिक है वो है यहाँ पर योंग। योंग ने यहाँ पर हिट टू मैचेस में परफॉर्मेंस नहीं दिया, लेकिन लास्ट मैच काफ़ी अच्छा इनका तरफ से आया है। रिस्क लेना पसंद करते हो तो योंग को ड्रॉप कर लेना। फिलहाल यहाँ पर एक सेफ पिक जो रहेंगे वो डेफिनेटली योंग ही रहने वाले। और इस टीम की तरफ से अगर यहाँ पर बेंच स्ट्रेंथ की बात करूँ तो ओवरऑल इतनी अच्छी यहाँ पर इनकी बेंच स्ट्रेंथ अवेलेबल नहीं। जो इस टीम के सबसे मेन बेंच प्लेयर है बॉगडाउनिच, अभी तक इन्होंने अपना डेब्यू किया नहीं है, तो वीकनेस थोड़ी सी इनकी बेंच स्ट्रेंथ में। हॉलीडे ने कई मैचेस में अच्छा परफॉर्म दिया, लेकिन लास्ट मैच में इनकी तरफ से भी स्ट्रगल देखने को मिला था। जो हॉलीडे भी अवेलेबल है, लेकिन ज़्यादा प्रेफरेंस इनको दिया जाता नहीं। ग्रिफलिन को रिसेंटली मैचेस में टाइम मिला है और इनकी तरफ से परफॉर्मेंस भी आया है, तो एक सेफ पिक आपके लिए रहेंगी। जॉन्स आपके लिए बैकअप फॉरवर्ड सेक्शन से खेलते हुए आपको देखने को मिलेंगे, मोस्टली यहाँ पर कॉलिंग के सब्स्टिट्यूशन पर आएंगे और ओकुंगाई खेलेंगे यहाँ पर बैकअप सेंटर सब्स्टिट्यूशन। और जो यहाँ पर थोड़ा सा सिपेला पर रिस्क लेने का मुझे मन नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पर सिपेला का जो सब्स्टिट्यूशन है वो है यहाँ पर ओकुंगाई, और ओकुंगाई यहाँ पर कंटिन्यूसली अच्छा परफॉर्मेंस अपनी टीम के लिए यहाँ पर देकर आ रहे। यही रीज़न है कि यहाँ पर सिपेला के जो हेड टू हेड मैचेस के स्टार्ट है वो भी काफ़ी अच्छे, लास्ट मैचेस में भी परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं, फिर भी यहाँ पर इनको मुझे पिक करने का मन नहीं करता। लास्ट मैचेस में ग्रिफलिन ने कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस दिया अपनी टीम के लिए, ओकुंगाई ने भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस हर मैचेस में दिया है। लास्ट मैच छोड़ दे तो उससे पहले मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आए। थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रगल किया था इनके यहाँ पर गार्ड पोजीशन वाले, जैसे कि हॉलीडे, आर्यन हॉलीडे और जोरेस हॉलीडे। जॉन्स लास्ट मैच में स्टार्ट तो किया था, लेकिन यहाँ पर पाँच मिनट खेलकर एक पर्सनल फाउल और एक टर्नओवर के चलते ज़्यादा टाइम इनको मिला नहीं था। ओवरऑल ये भी प्लेयर एक ठीक ठाक टाइम कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए खेल कर आया है, तो एक थोड़े से रिस्की पिक आपके लिए हमेशा से यहाँ पर रहेंगे क्योंकि ज़्यादा टाइम खेलता नहीं है। लेकिन यहाँ पर सेफ पिक की अगर बात करूँ तो ग्रिफलिन आपके पास अवेलेबल है, इस टीम की तरफ से ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग में, जो यहाँ पर करंटली यहाँ पर अपनी टीम के लिए एक अच्छा परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं और रिसेंटली तीन चार मैचेस में भी इनका रेगुलरली परफॉर्मेंस आए।
सेकंड साइड अगर हम यहाँ पर बात करेंगे क्लेवलैंड तो क्लेवलैंड की भी रेगुलर स्टार्टिंग लाइनअप आपको देखने को मिलेंगी। गार्लैंड स्टार्ट करेंगे point guard, shooting guard position से स्टार्ट करेंगे Donovan Mitchell, small forward section से लिवरस स्टीवन स्टार्ट करेंगे, मोबली स्टार्ट करेंगे पावर फॉरवर्ड और सेंटर सेक्शन से स्टार्ट करेंगे अलीन। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेंगे यहाँ पर इस टीम की तरफ से इंजरी अपडेट्स, क्योंकि दोनों प्लेयर पर दो प्लेयर है जिनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है और दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। लेकिन स्टार्टिंग लाइनअप में कोई भी यहाँ पर इंजरी अपडेट्स नहीं, सभी प्लेयर मोस्टली यहाँ पर खेलते हुए आपको देखने को मिलेंगे। बात करेंगे इस टीम की तरफ से तो लास्ट मैच में थोड़ा सा अलिन ने यहाँ पर रिलैक्स किया था, ज़्यादा यहाँ पर इन्वॉल्व हुए नहीं थे ऑफेंस में, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। हेड टू हेड मैचेस में इन्होंने ब्लॉक काफ़ी अच्छे किए थे, तो थोड़े से डिफरेंशियल पिक आपके लिए आज के मैचेस के लिए डिफॉल्ट यहाँ पर रहने वाले। मोबली ने कंटिन्यूसली यहाँ पर दोनों मैचेस में परफॉर्मेंस दिया है, तो एक अच्छे खासे पिक आपके लिए हमेशा से रहेंगे। स्टीवंस को आप एज ए क्रेडिट से और ट्राई कर सकते हो, फाइव पॉइंट का फाइव क्रेडिट में मुझे लगता है काफ़ी अच्छी पिक आपको मिल जा रही, जो कि यहाँ पर एज ए यहाँ पर स्टार्टर भी खेलेंगे और लास्ट मैचेस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस देकर भी आए। मिचेल ने थोड़ा सा स्ट्रगल किया है लास्ट मैचेस में, लेकिन गार्लैंड कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे। ओवरऑल जो यहाँ पर करंट फॉर्म है वो गार्लैंड का काफ़ी अच्छा है परफॉर्मेंस देकर आ रहे मोबली। अनिल ने लास्ट मैच में थोड़ा सा पर ऑफेंस में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हुए थे, उसके चलते यहाँ पर ज़्यादा टाइम भी नहीं खेले थे, लेकिन यहाँ पर रिसेंटली जो मैचेस में परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर गार्लैंड और मोबली की तरफ से भी आ रहा है और स्टीवंस आपको एज ए क्रेडिट ओवर मिल जाएंगे। तो करंट फॉर्म यहाँ पर इन तीनों प्लेयर का ठीक ठाक है। क्रेडिट ओवर में स्टीवंस आपके पास अवेलेबल है, तीनों आपके लिए स्मॉल लीग के लिए अच्छी पिक रहेंगे। ओवरऑल बात करेंगे लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस और हेड टू हेड मैचेस के परफॉर्मेंस। सबसे पहले क्लेवलैंड की तरफ से जो लास्ट मैचेस के जो परफॉर्मेंस रहे थे उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते। सबसे पहले Donovan Mitchell head to head matches में परफॉर्मेंस देखेंगे तो इतना अच्छा नहीं है, इतना अच्छा रहा नहीं है परफॉर्मेंस लास्ट मैचेस में भी, तो थोड़े से रिस्की पिक मुझे यहाँ पर लग रहे हैं, इनको ड्रॉप करने का रिस्क आप ले सकते हो। परफॉर्मेंस नहीं आए, लेकिन जो परफॉर्मेंस आए कंटिन्यूसली वो आया यहाँ पर गार्लैंड का। हेड टू हेड मैचेस में भी देखेंगे तो गार्लैंड की तरफ से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आया और कंटिन्यूसली अपनी टीम के लिए लास्ट मैचेस में भी परफॉर्मेंस देकर आ रहे और सिक्सटीन क्रेडिट के प्लेयर काफ़ी अच्छी पिक है और इससे पहले एक मैचेस में तो यहाँ पर एक फोर्टी पॉइंट शूट कर कर भी आए। बात करेंगे अलिन की, तो अलिन हेड टू हेड मैचेस में ज़्यादा टाइम खेले नहीं थे, ड्यूटी यहाँ पर सॉरी लास्ट मैच यहाँ पर ज़्यादा टाइम खेले नहीं थे, थोड़ा सा रिलैक्स किया था, मैच वन साइड भी हो गया था। लेकिन हेड टू हेड मैचेस के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यहाँ पर भी इनको ज़्यादा टाइम मिला नहीं। इसका बहुत बड़ा रीज़न है कि इन्होंने फाउल काफ़ी ज़्यादा कर दिए थे, पाँच इन्होंने पर्सनल फाउल कर दिए थे, लेकिन कम टाइम खेल कर भी इन्होंने छः ब्लॉक किए थे, उसके चलते काफ़ी अच्छे ड्रीम इलेवन पॉइंट दिए थे। तो जो यहाँ पर लास्ट मैचेस में एवरेज रहे, लेकिन यहाँ पर हेड टू हेड मैचेस में परफॉर्मेंस अच्छा है, मुझे लगता है प्लेयर टू बी वॉच आपके लिए डेफिनेटली रहने वाले। स्टीवंस ट्वेंटी ट्वेंटी टू मिनट खेलकर इलेवन पॉइंट फोर रिबाउंड एक स्टील हेड टू हेड मैचेस में भी एज ए स्टार्टर क्या यहाँ पर ही खेले थे और छः रिबाउंड और दो असिस्ट के चलते आप कह सकते हो एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है। ओकेरा जो कि एज ए यहाँ पर स्टार्टर खेले थे क्योंकि इस मैच में मोबली नहीं खेले थे और ओकेरा की तरफ से हेड टू हेड मैचेस में भी परफॉर्मेंस आए और लास्ट मैचेस में एज ए बेंच प्लेयर खेलकर भी परफॉर्मेंस आए, तो थोड़े से डिफरेंशियल पे ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई कर सकते हो। तो ये हुआ इस टीम के यहाँ पर हेड टू हेड मैचेस का और उसी के साथ साथ यहाँ पर रिसेंटली मैचेस का परफॉर्मेंस। सेफ पिक इसके अकॉर्डिंग मुझे जो लग रहा है आप गार्लिन को पिक कर सकते हो, आपके लिए एक अलिन काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे। लास्ट मैचेस में ज़्यादा यहाँ पर ऑफेंस में इन्वॉल्व नहीं रहे थे, रिलैक्स किया था। आज के मैचेस में मुझे लगता है यहाँ पर थोड़ा सा एग्रेसिव परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आ सकता है। स्टीवंस आपके लिए काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे। मिचेल को ड्रॉप करने का आप रिस्क ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ओकेरा थोड़े से ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे और हेड टू हेड मैचेस में परफॉर्मेंस आया है उस्मान को भी एज अ बेंच प्लेयर खेलकर और लास्ट मैचेस में भी परफॉर्मेंस आया है उस्मान की तरफ से भी। और ओवरऑल अगर आज का मैच यहाँ पर जो दो प्लेयर है जिनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है उसके बारे में हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। लव जिनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है लास्ट मैच खेले नहीं थे ड्यू टू इंजरी और गेम टाइम डिसीजन यहाँ पर लिबर्टी ड्यू टू यहाँ पर एंकल इंजरी। अगर ये आज का मैच यहाँ पर मिस कर गए तो ऑलरेडी आपको उस्मान आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम खेलते हुए देखने को मिलेंगे, जो कि लास्ट मैचेस में खेले हुए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अगर दोनों में से कोई एक प्लेयर प्लेयर खेला नहीं या फिर लव हो या फिर चाहे यहाँ पर हो यहाँ पर लिबर्टी, दोनों में से कोई भी मिस करता है तो मस्ट have pick रहेंगे। और थोड़ा सा ध्यान रखना ओकेरा का, क्योंकि ओकेरा ने हेड टू हेड मैचेस में स्टार्ट किया था, लास्ट मैचेस में भी अच्छा परफॉर्मेंस देकर आ रहे और वैसे भी लव नहीं खेले क्योंकि लास्ट मैच नहीं खेले थे, तो ओकेरा को भी अच्छा खासा टाइम आप यहाँ पर खेलते हुए दिख सकते हो। लुपिस आपके लिए ग्रैंड लीग पिक रहेंगे। वैसे तो यहाँ पर लाइक फॉर लाइक चेंजेस की अगर बात करेंगे तो लव की जगह पर लुपिस को खेलना चाहिए था लास्ट मैचेस में एज यहाँ पर सब्सिट्यूट प्लेयर, लेकिन इनको बैक ना करते हुए उस्मान को बैक किया था और उस्मान की तरफ से परफॉर्मेंस आए। ओवरऑल अगर यहाँ पर बात करेंगे डेमो DREAM11 TEAM, तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने सेफ साइड एक टीम बनाई जहाँ पर योंग को पिक किया है, पिक किया है यहाँ पर गार्लैंड को। सेफ साइड के लिए यहाँ पर मैंने मिचेल को पिक किया है। उस्मान मेरे टीम में रहने वाले, स्टीवन जो कि यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में रहेंगे। फॉरवर्ड सेक्शन की अगर बात करूँ तो यहाँ पर जॉन्स को मैंने पिक किया है एज यहाँ पर क्रेडिट से और सेंटर सेक्शन से अलिन पिक किए और 9.5 क्रेडिट में as a starter De'Andre Hunter आपको देखने को मिल जाएंगे। ये एक सेफ पिक है, लेकिन अगर आप यहाँ पर स्टैट्स की बात अगर यहाँ से करेंगे तो आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो मिचेल या फिर योंग दोनों में से किसी एक के ऊपर, क्योंकि दोनों का भी परफॉर्मेंस आया नहीं। लेकिन यहाँ पर मिचेल को ड्रॉप करने का अगर रिस्क लेंगे तो मुरे ने भी अभी तक इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया नहीं और मुरे से कहीं बेटर ऑप्शन आपको मिचेल मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर फील्ड गोल से काफ़ी ज़्यादा शॉट्स लेते। लिबर्टी इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है, एज अ बेंच प्लेयर खेलेंगे और वहाँ से भी इनकी तरफ से कुछ खास परफॉर्मेंस आया नहीं। ओवरऑल अगर यहाँ पर स्टैट्स के अकॉर्डिंग आपको एक टीम बना दूँ जो कि यहाँ पर थोड़ी सी रिस्की टीम बनेगी। आप यहाँ पर सेंटर पोजीशन से अलिन और सिपेला को दोनों को ट्राई कर सकते हो, परफॉर्मेंस दोनों का भी आए। मोबली ने भी परफॉर्मेंस दिया है, अलिन ने भी परफॉर्मेंस दिया है। उस्मान यहाँ पर खेलेंगे as a bench player, important pick आपके लिए हमेशा से यहाँ पर रहेंगे। हंटर भी खेलेंगे यहाँ पर एज ए स्टार्टर, इन्होंने भी हेड टू हेड मैचेस में परफॉर्मेंस दिया है, परफॉर्मेंस दिया है लास्ट मैचेस में भी। योंग या फिर गार्लैंड दोनों में से किसी एक को ट्राई करना, थर्टीन क्रेडिट बचेंगे। जहाँ पर क्रिस लिबर्टी अगर आज का मैच खेलेंगे तो मेरे टीम में यहाँ पर ही होंगे। ये थोड़े से स्टार्ट्स के अकॉर्डिंग, लेकिन ये टीम रहेंगी ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि दोनों टीम की तरफ से स्टार प्लेयर ने हेड टू हेड मैचेस में परफॉर्मेंस दिया है नहीं और दिया है नहीं यहाँ पर लास्ट मैचेस में परफॉर्मेंस यहाँ पर मिचेल ने, तो मिचेल पर थोड़ा सा रिस्क लिया है, लेकिन योंग पर मुझे रिस्क लेना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रिस्की लग रहा है। तो प्रोबेबली यहाँ पर योंग को आप डेफिनेटली अपनी टीम में पिक कर सकते हो। तो ये ग्रैंड लीग टीम रहेंगी अकॉर्डिंग टू यहाँ पर स्टैट्स। और इस टीम में आप यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन काफ़ी ज़्यादा डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। अलिन को ट्राई कर लेना, गार्लैंड तो डिफॉल्ट कैप्टन वाइस कैप्टन से चॉइस आपको यहाँ से मिल जाएंगे। लेकिन इस टीम में अगर आप यहाँ पर योंग को मैनेज कर पाए तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छी यहाँ पर ये आपकी टीम बन जाएंगी, जहाँ पर आपको कॉलिंग को ड्रॉप करना पड़ेगा, लिबर्टी को ड्रॉप कर कर हॉलीडे को यहाँ पर पिक कर लीजिए, फिर भी यहाँ पर मैनेज नहीं हो पा रहे, ठीक है, योंग को हम पिक कर लेते हैं। क्रेडिट सेवर में जो प्लेयर खेल नहीं रहा है कोलवर को हम पिक कर लेते हैं, इनएक्टिव प्लेयर है।
अगर इसको टाइम मिल गया, वन साइडेडली मैच हो गया तो वहाँ से इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आएगा। तो ये ग्रैंड लीग के लिए यहाँ पर मेरी टीम रहने वाली है, जहाँ पर आपके लिए कैप्टनसी चॉइस के लिए योंग रहने वाले हैं और वाइस कैप्टनसी चॉइस के लिए गारलैंड आपके लिए एक अच्छी खासी पिक रहेंगे। तो ये टीम डेफिनेटली आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। बाकी जो फाइनल टीम और फाइनल अपडेट रहेंगी, फाइनल इंजरी अपडेट्स आने के बाद आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।